आज लोक जन सकती पार्टी रामबिलास अपना 23 स्थापना दिवस मना रही है। इस मौके पर पार्टी के रास्टी अध्यक्ष चिराग पासवान के साथ पार्टी के तमाम नेताओं और कारिकरताओं ने कारकरम में हिस्सा लिया। इस दोरान चराग पासवान ने अपने पिता दिवंगत राम बिलास पासवान को श्रद्धांजली दी और उसके बाद केक काट कर पार्टी का स्थापना दिवस मनाते नज़रा है। आप देखें ये वीडियो जसमें स्थाफ तोर पर ये दिख रहा है कि आज लजेपी के 23 में स्थापना दिवस के मौके पर किस तरह पार्टी के तमाम नेता और कारकरता इस कारकरम के दौरान मौजूद हैं। तो वहीं चराग इस खास मौके पर के कारते नज़रा रहे हैं। सुनिए इस मौके पर चराग पासवान ने नेताओं वकारकरताओं को संबोधित करते वे क्या कहा। साल 2000 में हमारे नेता आधनिय रामविलास पासवान जी ने लोगजन शक्ती पार्टी की नीव रखी थी। और आज लगबत 23 साल लोगजन शक्ती पार्टी रामविलास ने निरंतरता में समाज के गरीब, शोशित, वंचित, दलित, पिछड़ा, अलसंख्यत वर्ण से आने वाले लोगों की मजबूती से आवाज उठाने का, उनके अधिकारों की लड़ाई लड़ने का, लोगजन शक्ती पार्टी ने काम किया। हमारे नेता ने अपने जीते जीत, जितना उनसे बन पाया, उन्होंने हर समभब प्रयास किया, कि समाज के वंचित, शोशित वर्ण के लोग, किस तरीके से मुखे धारा के साथ वो चौड़ पाएं, जिस जिस विभाग में वो रहें। मुझे ये गिनाने की जुरत नहीं है, आप सब जानते हैं, जिस भी विभाग की जिम्मेदारी उनको मिली, छेचे प्रधान मंत्रियों के साथ बतौर, कैबिनेट, मंत्री, उनको काम करने का अफसर मिला। और शुरू से लेकर अंत तक, पहली बार जब वो श्रम एवं कल्यान मंत्री बने विबी सिंग जी की सरकार में, तब से लेकर अपनी अंतिम सांस तक, उनको जिस जिस विभाग की जिम्मेदारी मिली, उस विभाग के माध्यम से कैसे समाज के गरीब वंचत शोशित लोगो को मुख्य धारा के साथ जोड़ा जाएं, कैसे उनके हक अधिकारों के लिए योजनाओं को और मजबूत किया जाएं, उसके लिए वो निरंदर्ता में वो प्रियास करते रहें, आज जब वो हम लोगे बीश नहीं हैं, यकीनल पार्टी का सापना दिवस हम सब के लिए, ज करता है, वहीं ये दिन हम सब के लिए एक भावुद दिन भी है, हमारे नेता जब तक जीवित थे, धून दाम से, वो आज के दिन को मनाते थे, उनके जाने के बाद भी हम लोगों ने वो ही प्रियास किया कि जिस तरीके से हमारे नेता अधनी रामविलास पासवान जी, पा हम लोगों ने प्रियास किया, पिछले दो साल, दोजार, पिछले दो साल, दोजार बीस में जब हमारे नेता का निदन हुआ, उसके बाद से हम लोगों ने हमेशा उसी तरीके से पार्टी का सापना दिवस मनाया, पटना में हम लोगों ने बड़े बड़े कारे करम किये, इस बार लोगजन शक्ति पार्टी रामविलास ने इसको बिहार के अगर हम बात करें तो हर जिले में हम लोगों ने इसको आयुजित करने का पार्टी ने पैसला लिया है। लोगजन शक्ति पार्टी रामविलास के जिला के प्रभारी और जिला अध्यक्षों के नेत्रत में बिहार के हरे जिले में पार्टी का सापना दिवस पूरी भव्विता के साथ मनाया जा रहा है तो सुना अपने के किस तरह इस दोरान चराग पासवान आगे की तमाम रनीतियों को लेकर अपने नेताओं वकारे करताओं को ये बताते नजराए कि आगे कैसे कारे करना है साथी आगामी चुनाओं को लेकर रनीतियों पर भी बाते कहते नजराए चराग पासवान झाल झाल